हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। President of Russia Vladimir Putin पांचवी बार Russia के president बनते हैं और president बनते ही ये सबसे पहला फॉरेन ट्रिप के लिए जाते हैं China. इसका मतलब ये होता है कि कहीं ना कहीं Vladimir Putin को ये मालूम था कि जैसे ही वो China जाएंगे वैसे ही यूएस और वेस्टर्न कंट्रीज China के ऊपर बढ़ चढ़कर प्रेशर क्रिएट करेंगे। साथ में अगर बात किया जाए China का, तो China को भी ये बात मालूम था कि अगर वो Vladimir Putin को अपने देश में होस्ट करेंगे तो बढ़ चढ़कर उनके ऊपर प्रेशर क्रिएट किया जाएगा। यहां से एक चीज तो हमें डेफिनेटली मालूम पड़ता है कि इस विजिट का इंपॉर्टेंस Russia, China और साथ में उन सभी देशों के लिए है जिनका Russia और China के साथ रिलेशन अच्छा नहीं है, और साथ में कहीं ना कहीं इस विजिट को ऑर्गेनाइज करके Russia और China अपने पावर को भी डिस्प्ले कर रहा। क्या है ये पूरा मामला, इसको हम जानेंगे और समझेंगे। मगर आगे बढ़ो इससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। Vladimir Putin China पहुंचते हैं दो दिनों के ऑफिशियल विजिट पे, यानी सिक्सटीन्थ और सेवनटीन्थ, और इस विजिट को ना कि वेस्टर्न कंट्रीज, यूएस बल्कि भारत भी इस विजिट को काफी क्लोजली मॉनिटर कर रहा। साथ में जब भी हम इस टाइप के न्यूज को पढ़ें तो कहीं ना कहीं हम एज एन इंडियन हम ये भी देखें कि ग्लोबल प्लेटफॉर्म में हम कहाँ खड़े होते हैं और हम किस हद तक प्रेशर हैंडल कर सकते हैं। रिसेंटली ईरान और भारत के बीच में चाबहार पोर्ट को लेके जो डील हुआ उसके ठीक कुछ घंटे के बाद ही यूएस इनडायरेक्टली हमें थ्रेटन करता है सैंक्शंस को लेके। वहीं अगर बात किया जाए Russia और China के बारे में तो Russia और China बढ़ चढ़कर यूएस के पावर को चैलेंज करते रहते हैं, और आज के डेट में बहुत सारे एक्सपर्ट्स ये मानते हैं कि Russia इतना बड़ा चैलेंज नहीं है यूएस के लिए जितना बड़ा चैलेंज आज के डेट में China है। वहीं Russia की तरफ से ऑफिशियली ये कहा गया कि China इतना केपेबल है कि वो वेस्टर्न पावर के जो प्रेशर है उसको हैंडल कर सके, और कहीं ना कहीं ये बात बहुत हद तक सच भी होता हुआ दिख रहा। अगर China केपेबल नहीं होता वेस्टर्न कंट्रीज के प्रेशर को हैंडल करने के लिए तो शायद वो कभी भी Vladimir Putin को अपने देश में खास करके वॉर के टाइम में बिल्कुल भी इनवाइट नहीं करता। इसी बीच Russia और China के बीच में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट को ऑर्गेनाइज किया जा रहा, जो कि आज के तारीख में यानी कि सेवनटीन्थ मई को उसका इनॉग्रेशन होगा, जिसको कि फेमसली कहते हैं Russia China expo. तो ये क्या है? तो ये एक प्लेटफॉर्म है जहां पे Russia और China बढ़ चढ़कर अपने कैपेबिलिटीज को दिखाएंगे। कहने का मतलब है कि पॉसिबिलिटी है कि China अगर अपने किसी भी नए इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर काम किया होगा तो वो इस इवेंट में उसे दिखाएगा, और वहीं अगर Russia अपने किसी भी इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी के ऊपर काम किया होगा तो वो उसे यहाँ पे दिखाएगा। तो कहने का मतलब है कि दोनों देश अपने कैपेबिलिटीज को इस इवेंट में दिखाएंगे और उसके बाद पॉसिबिलिटी काफी हाई है कि दोनों देश उन सब टेक्नोलॉजी को आपस में एक्सचेंज करेंगे। तो यहां से भी ये मालूम पड़ रहा कि Russia और China पहले जितना क्लोज नहीं थे, लेकिन वहीं वेस्टर्न कंट्रीज और यूएस के द्वारा जिस तरीके से सैंक्शन के पावर को मिसयूज किया जा रहा, तो बहुत हद तक हम कह सकते हैं कि यूएस ने हेल्प किया है Russia और China को क्लोज लाने में। और इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है कि यूएस और वेस्टर्न कंट्रीज बढ़ चढ़कर अपने मोनोपोली को एस्टैब्लिश करना चाहते हैं, जहां पे वो सही को गलत और गलत को सही साबित करते हैं। तो कहने का मतलब है बहुत सारे ऐसे इवेंट्स हुए हैं पास्ट में भी और आज भी हो रहे हैं, जिसको कि अगर आप सिर्फ खुली नज़रों से अगर आप देखेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि ये इवेंट को ज़बरदस्ती के सपोर्ट किया जा रहा है वेस्टर्न कंट्रीज और यूएस के द्वारा। हमारे पास बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल है कि किस तरीके से स्पॉन्सर्ड जेनोसाइड को प्रमोट किया जा रहा है गजा में, और वहीं दूसरी तरफ 61 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का एड दिया गया है यूक्रेन को। तो कहने का मतलब है कि यूएस और वेस्टर्न कंट्रीज अपने हिसाब से ही डिसाइड कर लेते हैं कि क्या सही है और क्या गलत है। साथ में सिर्फ चाइना और रशिया ही क्लोज नहीं आए हैं, बल्कि ईरान, नॉर्थ कोरिया, चाइना, या हम कह सकते हैं कि मोर और लेस वो सारे देश क्लोज आए हैं जिनका वेस्टर्न कंट्रीज के साथ रिलेशन अच्छे नहीं है। और मोर और लेस ये जो ग्रुप क्रिएट हुआ है ये ऑलमोस्ट उतना ही स्ट्रॉन्ग ग्रुप है जितना स्ट्रॉन्ग ग्रुप वेस्टर्न कंट्रीज का है। जैसा कि मैंने बताया कि president Putin और प्रेसिडेंट Xi के मिलने के बारे में या इस पूरे इवेंट के बारे में पूरे दुनिया इसको काफी क्लोज तरीके से मॉनिटर कर रहे हैं। वहीं पे आप ये सीएनएन का आर्टिकल देख रहे हैं जहां पे इनके द्वारा भी कुछ ऐसा ही कहा जा रहा कि प्रेसिडेंट Xi और पुतिन का मिलना एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रुप क्रिएट कर रहा जो कि एंटी वेस्ट या एंटी यूएस है। उसके बाद अगर बात किया जाए यूएस के या वेस्टर्न कंट्रीज के सैंक्शंस के बारे में, तो लगभग ईरान के ऊपर 600 से भी अधिक सैंक्शंस लगा दिए गए हैं, चाइना के बहुत सारे प्रोडक्ट्स के ऊपर सैंक्शंस लगा दिए गए हैं, ऑलमोस्ट नॉर्थ कोरिया के ऊपर सैंक्शंस लगाए गए हैं। तो कहने का मतलब है कि ये काफी विजिबल है जहां पे ये दिखाई पड़ रहा कि जो सैंक्शंस का जो इफेक्टिवनेस था वो ऑलमोस्ट घटता हुआ दिख रहा और इनफैक्ट रशियन इकोनॉमी पहले से कहीं ज्यादा मच स्ट्रॉन्गर होके निकली है। और जब किसी भी देश के ऊपर सैंक्शंस लगा दिए जाते हैं तो वो कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऑल्टरनेटिव को ढूंढ लेता है, जो कि हम क्लियरली देख सकते हैं ईरान, रशिया, चाइना के केस में। वहीं पे अगर बात किया जाए यूएस या वेस्टर्न कंट्रीज का, तो भले यूएस बहुत बार खुली मंचों से ये कह चुका है कि आज के डेट में चाइना यूएस के लिए सबसे बड़ा थ्रेट है, लेकिन वहीं अगर आप बिजनेस की बात करें तो यूएस और चाइना के बीच में लगभग कुछ 600 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का एनुअल ट्रेड होता है। तो कहने का मतलब है कि चाइना और यूएस एक दूसरे के ऊपर इतना ज्यादा डिपेंडेंट है कि ये कभी भी खुले मंच पे आके एक दूसरे से नहीं लड़ना अफोर्ड कर सकते हैं। और अगर हम बात करें मिलिट्री कॉपरेशन का, तो बहुत बार ऐसा हुआ है कि यूएस उन सभी देशों को सपोर्ट करता है जिनके रिलेशन चाइना के साथ अच्छे नहीं है। यहाँ पे मेरा कहने का ये कहीं से मतलब नहीं है कि चाइना एक इनोसेंट देश है और यूएस बहुत ही एग्रेसर है। geopolitics में कोई भी अच्छा या बुरा नहीं होता है, हर देश को अपने अपने मतलब साधने होते हैं। तो कहने का मतलब है कि मोर और लेस चाइना और रशिया उन सभी देशों को सपोर्ट करते हैं जिनका रिलेशन खास करके यूएस के साथ अच्छा ना हो। वहीं अगर दूसरी तरफ बात किया जाए तो यूएस उन सभी देशों को सपोर्ट करता है जिनके साथ चाइना के रिलेशन अच्छे ना हो। फॉर एग्जाम्पल अगर हम ताइवान की बात करें या हम साउथ कोरिया की बात करें तो इन सभी देशों के साथ समय दर समय यूएस मिलिट्री या इनके एयरफोर्स ज्वाइंट ऑपरेशन करते रहते हैं। ऐसा ही कुछ इच्छा जताया गया है रशिया और चाइना के द्वारा, जहां पे वो एक ज्वाइंट ऑपरेशन को करेंगे और एक दूसरे का जो कैपेबिलिटीज है उसको एनालाइज करेंगे और सीखेंगे। यहां से भी हमें एक चीज एज एन इंडियन मालूम पड़ता है कि कहीं ना कहीं हम Vladimir Putin को अपने देश में होस्ट करने के लिए अब तक केपेबल नहीं है। अगर ऐसा होता तो हम डेफिनेटली हम लोग भी अपने पावर को दिखाते और बताते कि भारत भी अपने फॉरेन पॉलिसी को इंडिपेंडेंटली मैनेज कर रहा। इसका एक जो सबसे बड़ा वजह है कि अभी तक भारत में जो कैपेबिलिटीज है उसको हम डिस्प्ले नहीं किए हैं, जिस हिसाब से हमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट में या जिस हिसाब से हमें एक्सपोर्ट करना चाहिए, हम उस हिसाब से एक्सपोर्ट नहीं करते हैं या नहीं कर पा रहे हैं, और इसके पीछे का जो वजह है वो सिर्फ और सिर्फ हम लोग ही हैं। अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें एक चीज़ तो डेफिनेटली समझ में आता है कि इस विजिट को ऑर्गेनाइज करने के पहले रशिया और चाइना दोनों को मालूम था कि इस विजिट को ऑलमोस्ट पूरा देश देखेगा और एनालाइज करेगा और कहीं ना कहीं दोनों देशों के ऊपर प्रेशर क्रिएट किया जाएगा, और उसके बावजूद भी इस विजिट को ऑर्गेनाइज किया जाता है। तो इसका ये मतलब तो है कि चाइना इतना केपेबल है कि ये वेस्टर्न कंट्रीज और यूएस के प्रेशर को हैंडल कर ले और अपने फॉरेन पॉलिसी को बहुत हद तक इंडिपेंडेंट रखे। भले चाइना के साथ हमारे रिलेशन अच्छे नहीं है, लेकिन जो ऑनगोइंग सिचुएशन है उसे हमें बहुत ही डीपली एनालाइज करना चाहिए और सीखना चाहिए और साथ में अपने कैपेबिलिटीज को भी इन्हेंस करते रहना चाहिए। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.